तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल में जो कि है Lone Rider S. आज हम फिर से आ चुके हैं नए वीडियो के साथ और इस वीडियो में हम बात करने वाले INDIAN CYCLE या फिर INDIAN रोडस्टर्स के बारे में। तो ये CYCLE जो है ये सबसे ज़्यादा सेल होती है इंडिया में और सबसे ज़्यादा जो लोग हैं इसको ही प्रेफर करते हैं। मतलब आप जहाँ भी जाते हो ये साइकिल्स आपको ज़रूर दिखती है। तो ऐसा क्यों है कि ये सबसे ज़्यादा प्रेफर किया जाता है और नॉर्मल साइकिल्स के साथ इनका क्या डिफरेंस होता है, यहाँ पे मैं एक छोटा सा कंपेरिजन दिखाने वाला हूँ आप लोगों को। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो और अगर आपको मेरा ज्ञान लेना हो तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। तो इसी के साथ let's get started. तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया कि यहाँ पे मैं एक छोटा सा कंपैरिजन करूंगा नॉर्मल साइकिल्स और INDIAN साइकिल्स के बारे में। तो INDIAN साइकिल्स जो है वो सबसे ज़्यादा क्यों बिकती है हमारे इंडिया में, मतलब सबसे ज़्यादा क्यों प्रेफर किया जाता है। तो इसीलिए मैंने यहाँ पे HERCULES का साइट चूज़ किया है, क्योंकि HERCULES के साइट में बहुत सारे साइकिल्स आपको देखने के लिए मिल जाएगी। आपको सिर्फ hercules.in पे जाना है और यहाँ पे बहुत सारे वेराइटी साइकिल्स आपको देखने के लिए मिल जाएंगी। माउंटेन बाइक्स, नॉर्मल बाइक्स, आपको बहुत कुछ है यहाँ पे। रोडियो जो सबसे FAMOUS CYCLE है HERCULES का। और यहाँ पे सबसे मेन हमारा जो टाइटल है यहाँ पे वो है कि HERCULES ROADSTER cycles. तो यहाँ पे रोडस्टर्स में भी इनका बहुत ही बड़ा रेंज है, बहुत सारे साइकिल्स हैं इनके पास। HERCULES ROADSTER और HERCULES जूनियर ROADSTER, यहाँ पे दो कैटेगरीज है। इनमें क्या डिफरेंस होता है कि नॉर्मल साइकिल्स से ज़्यादा इनको प्रेफरेंस मिलता है। मतलब नॉर्मल जो डेली वेजर्स होते हैं, मतलब ज़्यादातर जो डेली साइकिलिंग करते हैं या फिर CYCLE से कहीं पे भी जाते हैं या फिर कोई भी जो CYCLE चूज़ करता है, तो ये इन्हीं को ज़्यादातर चूज़ किया जाता है। तो दोस्तों ये CYCLE जो है ये बहुत ही ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग या फिर स्टडी CYCLE माना जाता है, क्योंकि लोग जो है इनको सालों साल यूज़ करते हैं और ये काइंड ऑफ एक पहला पॉइंट बन जाता है कि क्यों ये इतना ज़्यादा बिकता है इंडिया में। और दूसरा पॉइंट जो है वो है इसका प्राइस रेंज। तो इसका प्राइस रेंज जो है वो बहुत ही ज़्यादा कम रखा गया है। HERCULES भी ये इसका प्राइस रेंज बहुत ही ज़्यादा कम कम प्रोवाइड करती है, तो आप वो HERCULES और दूसरे साइट्स में जाके चेकआउट कर सकते हो। और तीसरे पॉइंट में मैं आपको एक छोटा सा कंपैरिजन करके बताता हूँ पार्ट बाय पार्ट कि इसमें क्या डिफरेंस होता है दूसरे साइकिल्स के मुकाबले। दूसरे साइकिल्स की बात मैं ज़्यादा नहीं करूंगा, पर यहाँ पे मैं इसी के बारे में फोकस करने वाला हूँ ज़्यादा। तो सबसे पहले आते हैं हम इसके ब्रेक्स पे। तो इसका ब्रेक्स का सिस्टम बहुत ही ज़्यादा अलग होता है वायर्ड के ब्रेक्स के मुकाबले, क्योंकि इसमें एल्यूमिनियम ब्रेक्स दिए जाते हैं और ये ब्रेक्स का एक लूप टाइप का सिस्टम होता है, मतलब ऊपर से लेकर नीचे तक ये पूरा कनेक्टेड रहता है। मतलब जो वायर्ड वाले ब्रेक्स होते हैं वो आपको चेंज करना पड़ सकता है 2 सालों के या फिर 3 सालों के बाद, पर ये जो ब्रेक्स है ये आपको कभी भी चेंज नहीं करना होता है, क्योंकि ये ब्रेक्स कभी भी खराब नहीं होते। ऑब्वियसली ये एल्यूमिनियम का बना हुआ है और इसका पीछे का ब्रेक जो है वो नीचे लगा हुआ है, मतलब पैडल्स के पास, और जो सामने का ब्रेक है वो सेम पोजीशन में रहता है जैसा कि नॉर्मल साइकिल्स में रहता है। और इसके बाद आते हैं इसके हैंडल बार्स पे। तो भाई इसका हैंडल बार जो है ना ये बहुत ही ज़्यादा रिलैक्स पोजीशन दे देता है आपको। आप यहाँ पे देख सकते हो इसका पिक्चर, ये मैंने बहुत बार चला चुका हूँ और ये काइंड ऑफ बहुत ही ज़्यादा रिलैक्स्ड होता है। ये हैंडल बार्स की वजह से हमें बहुत ही ज़्यादा रिलैक्स पोजीशन मिल जाता है, हमें ज़्यादा मेहनत नहीं लगती है CYCLE चलाने में। और इसके बाद आता है इसके सैडल पे। तो इसका सैडल भी बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल होता है, मतलब इसके नीचे एक छोटा सा स्प्रिंग दिया गया होता है या फिर कुछ साइकिल्स में बड़ा सा एक स्प्रिंग दिया गया होता है, जिसकी वजह से ये बहुत ही ज़्यादा कंफर्ट प्रोवाइड करती है आपको राइडिंग के वक्त। और इसका फ्रेम जो है ये एक पाइप लाइक का स्ट्रक्चर दिया गया है, मतलब आपको यहाँ पे कोई वेल्डिंग्स नहीं दिखेगा कोई भी जॉइंट्स पे।
एक पाइप का जो स्ट्रक्चर होता है ना, एक जॉइंट्स पे वो बेंड दिया जाता है, तो वैसे एक स्ट्रक्चर दिया गया है यहाँ पे, जिसकी वजह से ये बहुत ही ज़्यादा स्टडी हो जाता है। और इसका फ्रेम 2 पार्ट्स में आता है बाय the way, पीछे का जो फोर्क होता है ना वो अलग होता है। और इसके बाद आते हैं इसके मडगार्ड्स पे। तो इनका मडगार्ड्स जो है ऐसे साइकिल्स में ये बहुत ही ज़्यादा फंक्शनल मडगार्ड्स होते हैं। मतलब दूसरे साइकिल्स जैसे कि हमारे रेंजर साइकिल्स में जो प्लास्टिक या फिर फाइबर मडगार्ड्स दिए जाते हैं वो ज़्यादा काम के नहीं होते, क्योंकि ऑब्वियसली आपके ऊपर मड आते हैं, आपने भी नोटिस किया होगा। पर ये साइकिल्स जो है इनका मडगार्ड बहुत ही ज़्यादा फंक्शनल होता है, बहुत ही कम अमाउंट ऑफ मड आपके ऊपर आ सकता है जब आप ये CYCLE चला रहे हो। और इसके बाद आते हैं इसके रिम्स पे। इसका रिम्स का भी स्टाइल बहुत ही ज़्यादा अलग होता है, क्योंकि इसका ब्रेकिंग स्टाइल भी अलग है, तो इसीलिए इनका रिम भी अलग दिया गया है, क्योंकि इनका ब्रेकिंग जो है वो अंदर की तरफ दिया जाता है, मतलब स्पोक्स के पास जो एरिया होता है रिम्स में वहां पे ये ब्रेकिंग होता है, तो इसी वजह से इनका जो रिम है वो थोड़ा सा अलग दिखता है नॉर्मल CYCLE से। में दूसरे पार्ट्स भी दिए जाते हैं, जैसे कि कैरियर्स दिए जाते हैं कुछ साइकिल्स में, और इनका चेन कवर दिया जाता है कुछ साइकिल्स में। कुछ साइकिल्स में हाफ होते हैं और कुछ साइकिल्स में फुल होते हैं। ये शायद अभी नहीं होता, पर बहुत साइकिल्स में मैंने देखा है कि सामने की तरफ आपके फोक्स के मेन नट से लेके आपके वॉशर तक, मतलब आपका हैंडल बार का जो नीचे का वॉशर होता है उस तक आपका ये एक एक्स्ट्रा सपोर्ट दिया जाता है। ये क्यों दिया जाता है मालूम नहीं, पर ये भी काइंड ऑफ मुझे लगता है कि ये बहुत ही ज़्यादा स्टडी एक फील प्रोवाइड करती है जब आप इस CYCLE को चलाते हो। और पीछे भी एक सपोर्ट दिया जाता है जो कि है मतलब आपका जो पीछे का टायर जहाँ पे घुसता है वहाँ पे पीछे से एक सपोर्ट दिया जाता है। ये शायद अगर आपका चेन लूज हो जाता है उसके लिए ये दिया जाता है, मतलब बाइक्स में जैसा दिया जाता है इसमें भी वैसा ही दिया जाता है। और इन साइकिल्स में आपको स्टैंड भी मिल जाता है। कुछ साइकिल्स में आपको डबल स्टैंड मिलती है और कुछ साइकिल्स में आपको सिंगल स्टैंड मिलती है। और डबल स्टैंड जो है वो बहुत ही ज़्यादा स्टडी फील प्रोवाइड करती है आपकी CYCLE को। तो ये थे कुछ पार्ट्स के descriptions and comparison with other cycles. तो यहाँ पे आ जाते हैं इसके पार्ट्स के अवेलेबिलिटी पे। जहाँ भी जाओगे ये साइकिल्स आपको जरूर दिखेंगी और जो भी CYCLE का दुकान होगा वहाँ पे ये साइकिल्स के पार्ट्स आपको जरूर मिलेंगे। और अभी थोड़ा बात कर लेते हैं इसके राइडिंग एक्सपीरियंस पे। तो ये CYCLE बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल होता है राइड करने में ऑन रोड पर। अगर आप थोड़ा सा भी ऑफ रोड जाते हो तो ये बहुत ही ज़्यादा वाइब्रेशंस क्रिएट करने लगती है और बहुत ही ज़्यादा डिस्कम्फर्ट फील होता है आपको। कुछ वक्त के बाद जब आप ये CYCLE रेगुलरली यूज़ करोगे तो आपको कुछ आवाज़ें आएंगी और कुछ वाइब्रेशंस आपको फील होंगी, क्योंकि ये इसका जो मडगार्ड है और इसका जो चेन कवर होता है ये आसानी से लूज होने लगता है, तो इसीलिए ये आवाज़ करता है और थोड़ा सा वाइब्रेशंस आपको फील होता है। यही थे कुछ पॉइंट्स क्यों आपको ये CYCLE खरीदना चाहिए। तो सबसे पहला तो ये कि ये लॉन्ग लास्टिंग होता है, इसके पार्ट्स सारे के सारे जगहों पे अवेलेबल रहते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा कम दाम में आता है और इसके राइडिंग में ज़्यादा एफर्ट नहीं लगती, आपको बिल्कुल भी टायर्डनेस नहीं महसूस होगा, बहुत ही ज़्यादा रिलैक्स पोजीशन है इसका। यही था मेरा वीडियो INDIAN साइकिल्स के ऊपर। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो लाइक ज़रूर मारना और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताओ कि आप अगर आपको ऐसे साइकिल्स के ऊपर, मतलब कोई भी कैटेगरी के साइकिल्स के ऊपर ऐसे वीडियोस देखने हो या नहीं, तो मैं ऑब्वियसली वैसे वीडियोस बनाने की कोशिश करूंगा। तो इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। तो this is your boy Lone Rider S signing out.